Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। दोस्तों, दिमाग हमारे शरीर का ऐसा हिस्सा है जो हमारे पैदा होने से लेकर मरने तक काम करता रहता है। यह ऑर्गन हमारे सोचने, हमारी क्रिएटिविटी, हमारे जज्बात, हमारी हरकत और हर एक चीज़ को कैप्चर करता रहता है। इसीलिए इसकी सेहत पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। हम रोजाना की अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करके अपने दिमाग की ताकत को दोगुना कर सकते हैं, इसमें आई कमजोरी को दूर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो दिमाग को दोगुना कर सकती हैं और कमजोरी को दूर कर सकती हैं। सबसे पहली चीज़ है, आप बादाम, मिश्री और सौंफ का पाउडर तैयार कर लीजिए और इसका सेवन रोजाना कीजिए। ऐसा करने से ब्रेन सेल्स जो होते हैं वो इम्प्रूव होते हैं। अगर आप इसका सेवन दूध के साथ करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। ये आंखों की रोशनी को भी बढ़ा देगा। इसके अलावा आप क्या करिए, आप एक आंवले का मुरब्बा ले लीजिए और एक सेब का मुरब्बा ले लीजिए। दोनों का सेवन गुनगुने पानी के साथ करिए। ऐसा करने से ब्रेन सेल्स इम्प्रूव होते हैं। तीसरे नंबर पर आता है अखरोट यानी कि वॉलनट। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड अच्छी मात्रा में होता है जो कि हमारे सोचने समझने की ताकत को कई गुना बढ़ा देता है। तो अगर आप अखरोट का सेवन ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करने के लिए कर रहे हैं तो आप इसका सेवन रात को पानी में भिगोकर और सुबह इसका सेवन करें। अब इन तीन चीज़ों के अलावा कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जो हमारे दिमाग को तेज करते हैं, जैसे कि ग्रीन टी। ग्रीन टी के अंदर अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। ये न केवल हमारे वजन को घटाता है बल्कि एक स्टडी से ये पता चला है ग्रीन टी पीने वालों का दिमाग ज़्यादा एक्टिव रहता है। इसके अलावा डार्क चॉकलेट खाने से भी दिमाग एक्टिव होता है, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि डार्क चॉकलेट ज़्यादा नहीं खानी क्योंकि इसके अंदर कैलोरी भी अच्छी मात्रा में होती है। नेक्स्ट है आलमंड। आलमंड को सौंफ के साथ लेंगे तो आंखों की रोशनी भी इम्प्रूव हो जाएगी, लेकिन अगर आप आलमंड का सेवन रोजाना दूध के साथ करते हैं तो ये हमारे मसल पेन को भी दूर करता है। इसके अलावा ये हमारे दिमाग को भी तेज करता है। नेक्स्ट और लास्ट है हल्दी। दोस्तों, हल्दी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट, इसके अलावा करक्यूमिन पाया जाता है जो दिमाग को ताजगी और तेजगी प्रदान करता है। दोस्तों, इसका सेवन आपने कैसे करना है? आप चाहें तो गुनगुने पानी के साथ या गुनगुने दूध के साथ हल्दी का सेवन रात को कर लीजिए। ऐसा करने से आपका ब्रेन सेल्स इम्प्रूव होंगे। तो दोस्तों, ये थे ब्रेन सेल्स को इम्प्रूव करने के यानी कि दिमाग की कमजोरी को दूर करने के बहुत ही आसान से तरीके। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.